Hello good morning students. तो कल हमने पढ़ लिया था मिक्सचर यानी मिश्रण के बारे में कि वो दो तरह का होता है, हेट्रोजीनियस और होमोजीनियस। तो आज हम पढ़ेंगे need to separate the constitutes of a mixture, कि हमें जो मिक्सचर के अवयव हैं उनको अलग अलग करने की ज़रूरत क्यों होती है, हम जो भी पदार्थ हैं उसको अलग अलग क्यों करते हैं। The separation of constitute of a substance is carried out for the following purpose. हम निम्नलिखित कार्यों के लिए हम किन्हीं दो पदार्थों को अलग अलग करते हैं, ठीक है। जैसे पहला पॉइंट है, ध्यान दीजिए, ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन में भी है, टू रिमूव एनी हार्मफुल और अनडिजायरेबल कंस्टिट्यूट। हमें क्या करना है, हानिकारक और अवांछित, अवांछित यानी अनडिजायरेबल, अनडिजायरेबल का मतलब होता है कि जो पदार्थ हमें नहीं चाहिए, कि हानिकारक और अवांछित पदार्थों को अलग करने के लिए एक तो हम पदार्थों का सेपरेट करते हैं। For example, small piece of stone and undesirable seed grain are removed from rice and dals before cooking. हम क्या करते हैं, एग्जाम एग्जाम्पल के लिए हम जैसे छोटे छोटे पत्थर होते हैं या फिर अनडिजायरेबल सीड्स ग्रेन या कोई बीज होते हैं जिसको चावल और दाल से हम अलग करते हैं खाने से पकाने से, से पहले, ठीक है। दूसरा है to remove non useful component. Non useful component का मतलब होता है जो चीज़ हमारे काम में नहीं आने वाली, जो चीज़ हमारे काम की नहीं है, मतलब अनुपयोगी घटकों को हटाना। जैसे जो चीज़ हमारे काम नहीं आती उनको किस क्या हटाते हैं, we use strainer to separate the tea leaves from the tea. जैसे चाय बन जाती है तो चाय पत्ती को छानने के लिए हम प्रयोग करते हैं स्ट्रेनर यानी छलनी का प्रयोग करते हैं। स्ट्रेनर होता है छलनी, छलनी का प्रयोग करते हैं चाय से चाय की पत्ती अलग करने के लिए। जो चाय की पत्ती अलग निकल जाती है छलनी के ऊपर, वो तो हमारे काम आने वाली नहीं है ना, तो इसलिए उसी को बोलते हैं नॉन यूजफुल, जो हमारे काम नहीं आती। आगे है तीसरा point, separate two different but useful constitute. दो चीज़ों को अलग अलग करना बट यूजफुल कंस्टिट्यूट, पर दोनों ही हमारे काम के आने वाली है, ठीक है। हम क्यों अलग करते हैं कि दो चीज़ों को अलग करना है हमें और दोनों ही हमारे काम आने वाली है। जैसे milk is churned to obtain butter, मंथन करना, मिल्क को मंथते हैं यानी दही को मथते हैं तो क्या मिलता है हमें, बटर मिलता है ना।
In this case both component are useful. तो हमें दही दही को मथते हैं हम, यानी दूध दूध को मन, दूध का मंथन करते हैं तो क्या बन जाता है, हमें मिलता है मक्खन और छाछ मिलती है। तो दोनों ही हमारे काम आने वाली चीज़ें हैं। बटर भी काम आता है हमारे और छाछ भी, वो भी काम में ली जाती है। तो ये दोनों चीज़ें काम में आने वाली है, पर कैसे दोनों को अलग अलग हमने किया है। पहले में क्या करते हैं, जो चीज़ हमें नहीं चाहिए उसको अलग कर लेते हैं, ठीक है। जैसे पत्थर अलग करना दाल और चावल में से। दूसरे में जो चीज़ हमारे काम नहीं आती उसको फेंक देते हैं। और इसमें तीसरे में क्या होता है कि दोनों चीज़ें हमारे काम आने वाली है, पर दोनों को अलग अलग काम में प्रयोग कर सकते हैं। तो ये कुछ है तीन मेथड, ये तीन चीज़ें जिनके लिए हम प्रयोग करते हैं। आगे है मेथड ऑफ सेपरेशन, कि अलग अलग करने की विधियाँ, पृथक्करण करने की विधियाँ, क्या क्या तरीका है जिससे हम अलग अलग चीज़ों को शुद्ध करते हैं। The constitute of a mixture can be separated by simple method. बहुत सारी चीज़ों को हम बहुत ही आसान विधि से अलग अलग कर सकते हैं। The substance to be separated may be solid, liquid, gas और पार्टिकल ऑफ डिफरेंट साइज। जो हम पार्टिकल अलग अलग करते हैं वो किसी भी रूप में हो सकते हैं, ठोस, द्रव और गैस और कणों के रूप में भी, या फिर अलग अलग अपने साइज आकार के में भी हो सकते हैं। Thus the choice of method is made on the basis of different in the properties of constitute. हम किस विधि से किस चीज़ को अलग करते हैं, क्या चीज़ चाहिए, वो उस वस्तु की विशेषता पर डिपेंड करता है कि हम कौन सी चीज़ों को किस तरीके से अलग करेंगे, ठीक है। Some most commonly used method for separating constitute of a mixture are described. कुछ नीचे विधियां दी गई है कई चीज़ों को अलग अलग करने की, तो उनके बारे में अब हम विस्तार से पढ़ते हैं। देखो, पहला है हैंड पिकिंग। हैंड पिकिंग का मतलब होता है हस्तचयन, हाथ से चुनकर एक एक चीज़ को अलग अलग करना। This is the simplest method of separating unwanted material from the useful ones. ये सबसे आसान मेथड होता है, सबसे आसान विधि होती है जिससे हम अनचाही वस्तु यानी अवांछित पदार्थ को उपयोगी पद, वांछित पदार्थों से अलग कर सकते हैं। अवांछित का मतलब जो चीज़ हमारे काम नहीं आती, अशुद्धि कह लो, तो उनको चीज़ों अलग कर सकते। ये सबसे आसान मेथड है, ठीक है। This method use only when unwanted material is present in smaller quantity, size, shape और colour of unwanted material different from the useful ones. ये मेथड वहाँ प्रयोग किया जाता है जब जब अनवांटेड मटेरियल होता है वो स्मॉलर होता है, छोटा होता है, स्मॉलर इन क्वांटिटी मतलब थोड़ा होता है और साइज भी थोड़ा होता है, शेप और कलर, शेप और कलर भी उससे अलग होता है जो चीज़ हमें चाहिए। जैसे जैसे अभी पहले ही हमने पढ़ा था कि दाल में क्या है, कंकड़ है। दाल में कंकड़ है तो क्या है, दाल और कंकड़ को हम आसानी से देख सकते हैं, पत्थर को। पत्थर किसी और कलर का होता है, दाल किसी और कलर की होती है, तो इसलिए हम हाथ से उसको चुन के अलग अलग कर सकते हैं। तो ये मेथड वहाँ पे प्रयोग किया जाता है। Most of the food grain, अब एग्जांपल देख लेते हैं एक और। Most of the food grain, food grain यानी अनाज, सच एज बीट, गेहूँ, चावल, राइस, पल्सेस, दालें एक्सेट्रा आदि, contain very small pebbles and sometime insect also. क्या होता है, जैसे कोई भी अनाज है हमारे पास, गेहूँ, चावल, दालें आदि, इसमें बहुत छोटी मात्रा में, बहुत थोड़ी, बहुत छोटे पेबल्स यानी पत्थर और समटाइम इंसेक्ट और कुछ कीड़े भी होते हैं। They are removed by hand picking, इनको हम हाथ से चुन के अलग कर सकते हैं, ठीक है। तो ये एंड हैंड पिकिंग कहाँ लगेगा, जहाँ हम दो, जहाँ किसी चीज़ में कोई दूसरी चीज़ मिल गई है, हैं, तो वहीं पे इसका प्रयोग किएंगे। और दोनों चीज़ें अलग अलग शेप की है और दोनों चीज़ें बड़ी बड़ी भी होनी चाहिए, तो तभी होगा। अब देखो आपके पास चौक है, चौक का पाउडर और नमक मिल गया, तो उसको तो हाथ से चुन के अलग नहीं किया जा सकता ना। नमक और चौक का पाउडर मिक्स हो गया है आपके पास, तो आप क्या उसको हाथ से चुन के अलग कर लोगे? नहीं कर सकते ना। तो ये मेथड कहाँ लगेगा, जब दो चीज़ें मिल गई है और दोनों का क्या है, आकृति और साइज अलग अलग है। जैसे चौक और नमक का नमक मिल जाता है तो एक ही कलर का वाइट है दोनों, तो पूरी तरह से मिक्स हो जाए, मिले पता ही नहीं चलेगा। तो ये वहाँ पे लगेगा जहाँ पे दो चीज़ें हैं, दोनों साइज में थोड़ी बड़ी है और एक दूसरे से अलग है, एक दूसरे से अलग है रंग में, आकृति में, तभी उसको चुन सकते हैं ना। जो पत्थर होता है वो अलग अलग आकार का होता है, और जो दाल होती है, गेहूँ होती है, वो अलग आकार की होती है, और जो चना होता है वो भी अलग आकार का होता है। तो पत्थर हमें आसानी से उसमें दिख जाएगा, तो उसको हाथ से चुन के निकाल सकते हैं। पर अगर नमक का पाउडर, नमक का पाउडर नहीं, सॉरी, चौक का पाउडर और नमक मिक्स हो गया है, तो दोनों ही वाइट हैं, तो उनको तो हाथ से चुन के नहीं कर सकते ना। तो इसके लिए ये कह रहा है कि हम अलग अलग प्रॉपर्टी का प्रयोग करते हैं वहाँ पे, तो अलग अलग चीज़ें वहाँ पे तरीके लगाते हैं हम उनको साफ करने के लिए। हाँ, नमक और चौक का पाउडर भी अलग हो जाता है, वो पढ़ेंगे आगे कैसे अलग करते हैं। आगे सीविंग, छानना होता है, मतलब this method is use for separating solid constitute of mixture which different in their size. तो इसका हम प्रयोग करते हैं सॉलिड कंपोनेंट, ठोस अवयवों को अलग करने के लिए मिश्रण से, जो उससे अलग आकार के हैं, डिफरेंट साइज के हैं। देखते हैं कैसे। इन दिस मेथड, इस विधि में, a sieve having holes of a proper size is use. एक सीविंग लेते हैं, छलनी बोलते हैं जिसको, छलनी, ठीक है। The bigger particle are retain on the sieve and whereas the smaller ones pass through it. तो क्या करते हैं, एक छलनी ले लिया तो उससे बिगर पार्टिकल है, जो बड़े बड़े पार्टिकल हैं वो तो ऊपर रह जाते हैं और छोटे पार्टिकल उसके नीचे से निकल जाते हैं। जैसे घर पे नहीं होता क्या, जो कनक छानने के लिए झाड़ना या झाड़ बोलते हैं जिसको, जैसे अलग कनक और जो गेहूं है या कणक है उसको अलग अलग करने के लिए प्रयोग की जाती है कि छोटी कनक तो नीचे निकल जाएगी और जो बड़ी अच्छी कनक है वो ऊपर रह जाएगी, या फिर कोई और जिसमें कोई बीज है अलग चीज़ का तो वो नीचे निकल जाता है, छोटा होता है, और जो बड़ी बड़ी अच्छी गेहूँ होती है वो ऊपर ही रह जाती है। तो सेम वैसा ही है ये, वो वही होता है, इसी को बोलते हैं, ठीक है। तो छलनी होती है जैसे आटा छानने के लिए भी प्रयोग करते हैं तो वही होती है, ठीक है। तो इसमें क्या करते हैं कि छोटे जो कण होते हैं वो इसमें क्या होते हैं, होल होते हैं, छोटे छोटे छेद होते हैं, और छोटे पार्टिकल होते हैं वो तो नीचे निकल जाते हैं और बड़े हैं वो ऊपर रह जाते हैं। सीधी बात है, घर पे आटा छानते हो आपको बताइए। This method is use for separating bran from wheat flour. तो गेहूं का आटा छानने के लिए प्रयोग करते हैं, पहला तो यही है ब्रान फ्रॉम व्हीट फ्लोर, ठीक है। आगे है कि जब आटा छानते हैं तो क्या होता है, जो आटा है हमें चाहिए वो नीचे रह जाता है, हमें आटा चाहिए और ऊपर जो जो भी अशुद्धि है उसमें वो ऊपर रह जाता है, छिलका कह लो गेहूं का ऊपर। फाइंड सैंड फ्रॉम ग्रेवल, और हमें बजरी, ग्रेवल होती है बजरी, तो उससे भी सैंड, एक बजरी और वो क्या मिक्स हो गई है रेत, तो क्या जो नीचे निकल जाएगी वो रेत और ग्रेवल से ऊपर पत्थर ऊपर रह जाएंगे। Cashew nuts and pearls on different size. तो इसी प्रकार से और भी बहुत सारी चीज़ होती हैं जिनको हम अलग अलग कर लेते हैं कि एक ही इसमें एक ही बात होती है कि या तो जो चीज़ हमें चाहिए वो ऊपर रह जाएगी या फिर जो चीज़ हमें चाहिए वो नीचे निकल जाएगी। जैसे आटे में अलग नियम होता है कि हमें आटा चाहिए तो आटा नीचे निकल जाता है, छोटा होता है, और तो ये जैसे आटा छानने की छलनी होती है, इसी कोई बड़ी छलनी होती है उसको सीविंग बोला जाता है, ठीक है। ये कर लेना, बाकी ये कल कर लेंगे विनोविंग और ये क्या होता है। Thank you.